हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चैप्टर टेन हमारा चल रहा है साइंस का, motion and measurement of distances. अभी तक हम लोगों ने पिछले पांच वीडियोस में इसके पांच टॉपिक कवर कर लिए थे। आज का जो टॉपिक है वो है ten point six, measuring the length of a curved line. अभी तक हमने मेजरमेंट के बारे में सीख लिया था कि मेजरमेंट स्टैंडर्ड कैसे हो किए हमने और उसके बाद में लेंथ मेजर किया। अब अगर कोई कर्व लाइन है तो उसका मेजरमेंट हम कैसे करेंगे। स्ट्रेट लाइन है, कोई ऑब्जेक्ट ऐसे ही स्ट्रेट है तो उसका मेजरमेंट तो सिंपल है। कर्व लाइन के मेजरमेंट करने के लिए क्या करेंगे, we can not measure the length of a curve line directly by using a metre scale. We can use a thread to measure the length of a curve line. हम किसी भी कर्व्ड लाइन को मेजर करने के लिए डायरेक्ट आपके पास जो मीटर स्केल है उसको यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपकी मीटर स्केल जो है वो स्ट्रेट है और कर्व्ड लाइन जगह जगह से बेंड हो रही है। तो हम क्या करेंगे, एक थ्रेड का यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे इसका, एक्टिविटी फोर में देखते हैं। <clears throat> Use a thread to measure the length of the curved line A B. Put a knot on the thread near one of its end. Place this knot on the point A. अब सपोज आपकी एक कर्व लाइन है, ये, ये कर्व लाइन है और आपको क्या करना है कि एक थ्रेड लेना है, थ्रेड में एक साइड एक नॉट बांध देनी है। नॉट किस लिए बांधनी है? ताकि आपको हमेशा याद रहे कि आपने उस थ्रेड में मेजरमेंट कहाँ से स्टार्ट किया है। अब कर्व लाइन का जो पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट सपोज ए है, तो आप थ्रेड की नॉट को इस ए पे रखिए और देन आपको क्या करना है, now place a small portion of the thread along the line, keeping it taut using your fingers and thumb. Hold the thread at this end point with one end. Using the other hand, stretch a little more portion of the thread along the curved line. आप जब इसको करेंगे तो आपको बहुत सिंपल लगेगा। क्या करना है कि आपको कर्व लाइन के साथ ही उसके पहले एंड पे आपने नॉट रखी और उस कर्व लाइन के साथ ही एक एंड को होल्ड करके रखना है और दूसरे दूसरे हैंड से आपको उस थ्रेड को उस कर्व लाइन के सहारे सहारे लेके जाना है। और इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए फिर आप पीछे वाले हैंड को आगे बढ़ाते जाइए, होल्ड रखिए ताकि आपका थ्रेड जो है एग्जैक्टली कर्व लाइन के ऊपर ही चलता रहे और थ्रेड जो है डिस्टर्ब ना हो, उसकी लेंथ जो है कर्व लाइन के बराबर ही आ जाए। ओके, फिर उसके बाद क्या करेंगे, go on repeating this process till the other end B of the curve line line is reached. ये हम तब तक इस तरीके से आगे बढ़ते रहेंगे उस कर्व लाइन पे जब तक कि हम उस लाइन के एंड पे ना आ जाएं जहां तक का हमको मेजरमेंट लेना है।
Make a mark on the thread where it touches the end B. अब जहां पर बी एंड आया है वहां पर भी एक मार्किंग कर लीजिए। वहां पर नॉट मत लगाइए क्योंकि नॉट लगाने में हो सकता है आप पूरे थ्रेड को डिस्टर्ब कर दें, फिर नॉट आपकी आगे पीछे हो सकती है। तो आप जस्ट एक मार्किंग कर सकते हैं या आप उसको अपने फिंगर में होल्ड करके भी रख सकते हैं। Okay, now stretch the thread along a metre scale. Measure the length between the knot and the in the beginning and the final mark on the thread. अब जो भी ये कर्व्ड लाइन थी इसकी लेंथ के इक्विवेलेंट आपने एक थ्रेड को मेजर कर लिया है। अब इस थ्रेड को आप किसी भी मीटर, मीटर स्केल पे जाके और मीटर स्केल की लेंथ से इसको मेजर कर सकते हैं। जो इसकी मेजरमेंट आएगी आपकी थ्रेड की, वही मेजरमेंट आपके कर्व लाइन की होगी। This gives the length of the curved line AB. We see that we need a lot of care to ensure that we are measuring distances and lengths correctly, and we need some standard units and devices with which we measure these distances and can convey our result to others. अभी तक के जो हमने मेजरमेंट किए उसमें हमने देखा कि मेजरमेंट करने के लिए भी बहुत सारे स्टैंडर्ड्स फॉलो किए। मीन्स पहले हमारा मेजरमेंट स्टैंडर्ड नहीं था, उसके बाद हमने उसको स्टैंडर्डाइज किया, एसआई यूनिट में मेजरमेंट किए। फिर मेजरमेंट करने के तरीके भी देखे कि कैसे हम करेक्ट मेजरमेंट करते हैं। ओके, तो इस तरीके से हम मेजरमेंट के बारे में जान चुके हैं। ये जो कर्व्ड लाइन का मेजरमेंट है ये थ्रेड के थ्रू आपने किया। इसको आप जैसे अगर कोई थ्रेड है या इस टाइप की चीज़ है तो उससे भी कर सकते हैं, और अगर आपके पास में मेजरिंग टेप है जो बेंड हो सकता है, जैसा टेप जो है हमारे टेलर शॉप में रहता है, टेलर के पास में, उससे करना है तो थ्रेड की जगह डायरेक्टली उस टेप को भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से हम कर्व्ड लाइन का मेजरमेंट कर सकते हैं। कर्व्ड लाइन क्योंकि हमारी जगह जगह से बेंड होती है, इसलिए हम स्ट्रेट मीटर स्केल वहाँ पे यूज़ नहीं कर पाते हैं। किसी भी थ्रेड को उसकी लेंथ के आइडेंटिकल मेज़र करने के बाद उस थ्रेड को स्ट्रेट करके मेज़र कर लेंगे तो कर्व लाइन का मेजरमेंट हमको मिल जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? मूविंग थिंग्स अराउंड अस। अब हमारे आसपास जो भी चीज़ें मूव कर रही हैं उनका मूवमेंट ऑब्जर्व करना है, किस टाइप का मूवमेंट है, कैसा मूवमेंट है। मूवमेंट भी कई तरीके के होते हैं, तो इस टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Okay, till then bye.